नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे अपने YouTube channel diploma world में। तो दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है कि यूपी पॉलिटेक्निक का जो रिजल्ट है वो आ चुका है, ठीक है। तो ऐसे में बहुत सारे छात्र छात्राएं हैं जो अभी भी कंफ्यूज हैं। तो मैं आपको आज की इस वीडियो में सारी चीज़ें क्लियर बता करने वाला हूँ और ये भी बताने वाला हूँ कि स्क्रूटनी और रेवोल्यूशन के जो फॉर्म है वो कब से आएंगे, ठीक है। तो बात करते हैं कि पहले बात करते हैं कि स्क्रूटनी और रेवोल्यूशन क्या है। तो देखो, स्क्रूटनी का मतलब होता है कि जिस छात्र छात्र मतलब और स्क्रूटनी का मतलब होता है आपके मार्क्स, अगर आपके जो भी मार्क्स हैं वो सिर्फ काउंट किए जाएंगे, और रिवोल्यूशन में होता है जो आपकी कॉपी है वो दोबारा से चेक की जाएगी, ठीक है। देखो, जिसके आ, ए मतलब अपसेंट लगी है, पहली चीज़ अपसेंट की बात करता हूँ, जिसकी अपसेंट लगी है तो वो आ, वेट करें ती, दो से तीन दिन का, ठीक है, दो या तीन दिन का वेट करें, रिजल्ट दोबारा से अपलोड होगा, दोबारा से अपडेट जब होगा तो आपका हो सकता है एब्सेंट को हटा दिया जा सकता है, ठीक है। अगर बाई चांस फिर भी आपकी एब्सेंट नहीं हटती है तो आप रिवोल्यूशन का फॉर्म डाल दें, आपकी जो बैक है वो क्लियर, आपकी जो एब्सेंट है वो हट जाएगी। जिसकी, जिसने पेपर दिया है अगर उसकी एब्सेंट है तो, और जिसने पेपर नहीं दिया है उसकी एब्सेंट है तो भाई उसका कुछ नहीं हो सकता, उसको बैक देनी ही पड़ेगी। अब बात करते हैं एम डब्ल्यू की। एम डब्ल्यू का मतलब होता है मार्क्स वेटिंग। जिस जिस छात्र छात्राओं के एम डब्ल्यू पेपर में लिखा आ रहा है तो वो दो से तीन दिन का वो भी वेट करें, क्योंकि जब रिजल्ट दोबारा से अपडेट किया जाएगा तो एम डब्ल्यू हंड्रेड परसेंट हट जाएगी। उन्हें और कुछ करने की नीड नहीं है, ना उन्हें कुछ, बस आप वो इतना कर सकते हैं, अपना रिजल्ट का प्रिंट आउट निकालो, आप जिस कॉलेजेस में पढ़ रहे हो आप वहाँ जाइए, अपना रिजल्ट अपने प्रिंसिपल को शो कराइए, अपने एचओडी को शो कराइए, उनको दिखाइए कि मेरे रिजल्ट में एम डब्ल्यू आ रहा है, तो वो आपकी वहाँ पे हेल्प करेंगे, ठीक है। तो आपकी एम डब्ल्यू वहाँ पे हट जाएगी। अब बात करते हैं जिसके डबल जीरो मार्क्स हैं। देखो, पहली चीज़ ये है, डबल जीरो कई कंडीशंस में बच्चे के लग सकते हैं। अगर आप कॉन्फिडेंट हो कि आपने अच्छा किया है और फिर भी आपके दो जीरो हैं, मतलब डबल जीरो हैं, ठीक है, जीरो नंबर आया, तो आप रिवोल्यूशन भी डाल सकते हैं, स्क्रूटनी भी डाल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर आपके जब डबल जीरो है, आपने अच्छा किया तो मार्क्स अगर काउंट भी हो जाएंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। और जिसने, जिस बच्चे ने नहीं किया है वो सोच रहा है मेरे एक या दो नंबर तो आना चाहिए था, तो भाई मैं आपको साफ साफ बोलता हूँ, आप कोई भी फॉर्म ना डालो, आप सिर्फ बैक की तैयारी करो, ठीक है। अब बात आती है स्क्रूटनी कौन डाले, रिवोल्यूशन कौन डाले। तो देखो, स्क्रूटनी वो ही बच्चे डालें जो पास हैं, मतलब जिसकी बैक क्लियर है। अगर उसको लगता है मेरे इस सब्जेक्ट में मार्क्स कम हैं, जैसे किसी के मार्क्स चालीस हैं, वो समझता है कि मैंने पैंतालीस किया, पैंतालीस का किया है और पैंतालीस आने चाहिए, तो वो स्क्रूटनी एक बार डाल सकता है मार्क्स को दोबारा काउंट कराने में, ठीक है। बाकी मेरी समझ से कोई जो पास है, जिसके सत्रह नंबर भी हैं, वो रिवोल्यूशन स्क्रूटनी दोनों में से कुछ भी ना डाले, क्योंकि अगर रिवोल्यूशन स्क्रूटनी में मार्क्स अगर बढ़ते भी हैं तो घटाए भी जा सकते हैं, ठीक है। अगर आपके हो सकता है सत्रह नंबर आपके एग्जामिनर ने पास आपको किया ही हो, आपके सोलह आ रहे हो, उसने सत्रह किए हो, अगर आप कोई फॉर्म डालो आप फंस जाओगे, आप, आप पास होगा अच्छे खासे सत्रह नंबर हैं, आप फेल कर दिए जाओगे, आप सत्रह को सोलह भी कर दिया जाएगा, पंद्रह भी कर दिया जाएगा। जो पास हैं वो ज़्यादा खुरापात ना करें, वो पास हैं तो वो कोई भी फॉर्म ना डालें, चुपचाप से अपने आगे की तैयारी करें, अब अच्छे मार्क्स लाने की तैयारी करें, ठीक है। तो बाकी एम डब्ल्यू अपने आप हट जाएगा, बस आपको अपने रिजल्ट का प्रिंट आउट अपने कॉलेज में सबमिट करना है। अब्सेंट वाले वो जो हैं, अगर जिन जिन्होंने पेपर दिया है, अगर उनकी भी अब्सेंट है तो वो एक बार कॉलेज में जाके बता सकते हैं, वरना वो अगर नहीं बताएं तो वो स्क्रूटनी या रिवोल्यूशन का फॉर्म डाल सकते हैं। और अगर किसी भी छात्र छात्रों को अगर कोई भी और भी दिक्कत है तो वो मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख सकता है। आ, आप, मैं आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करूंगा, आपसे पर्सनली आपसे बात करके आपकी हेल्प करूंगा, ठीक है। जो मेरे से हो पाएगा मैं आपसे करूंगा आपके साथ, ठीक है। दूसरी चीज़ ये आती है, अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि स्क्रूटनी और रेवोल्यूशन का फॉर्म कब आएगा। तो हमारे जो जावेद सर जी हैं, आ, उन्होंने बताया कि जो आ, स्क्रूटनी और रिवोल्यूशन का जो फॉर्म है वो सोमवार तक आ जाएगा, ठीक है, मंडे को, आ, जो मंडे अब आ रहा है इसको, इस मंडे को रिवोल्यूशन और स्क्रूटनी का फॉर्म आ जाएगा। अगर बाई चांस मंडे को नहीं आता तो ट्यूसडे को तो आ ही जाएगा, आप तब आराम से भर सकते हो। और बाकी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं आपको अपडेट देता रहूँगा कि रिवोल्यूशन का फॉर्म कब आ रहा है, स्क्रूटनी का कब आ रहा है, ठीक है, कैसे आपको भरना है, कैसे क्या करना है, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जुड़े रहे मेरे चैनल के साथ। Tata, bye bye.